बच्चों, आज हम कक्षाचारेंबो का लेसन 15 पढ़ेंगे, जिसका नाम है इन दे मार्केट, मार्केट का मतलब होता है बच्चों बाजार, तो हम लोग आज बाजार के बारे में थोड़ा बहुत जानेंगे, बाजार में हम लोग जाते हैं, तो कैसे दुकांदार से कोई च चीजों का हम लोग अंग्रेजी में नाम जानेंगे और उसके साथ हम लोग बहुत सारी मात्राएं भी जानेंगे कि कौन सी चीजें किलो में खरीते हैं, कौन सी चीजें दरजन में खरीते हैं, दरजन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, तो ये आलिया नाम की लड़की है और shopkeeper है shopkeeper का मतलब होता है दुकानदार तो इन दोनों की बातचीत का Hindi translation हम लोग नीचे सीखेंगे mother gives a list of items to Aliyah and says mother का मतलब माता जी gives का मतलब देती है a list of items items का मतलब होता है सामान तो या फिर वस्तु तो जो माता है Aliyah कि वह उसको एक सामानों की सूची देती हैं और कहती है and says का मतलब और कहती है mother क्या कहती है Aliyah here is a list of items Aliyah यह एक items की यह एक सामानों की list है सूची है please bring these things from the market please bring का मतलब होता है lana these things यानि कि यह चीज़े from the market market से please यह चीज़े market से लेती आओ Aliyah कहती है okay ma ठीक है ma please give me money and a cloth bag please मुझको money दो money का मतलब होता है पैसा रुपया and cloth bag cloth bag यानि की कपड़े का थैला तो वह अपनी मा से कपड़े का थैला और रुपये मांगती है Aliyah goes to a grocery store grocery store किसको कहते है किराने की दुकान को हम लोग या फिर पनसारी की दुकान को grocery store कहते है जहां पर लगबग हमारे जरूरत की सारी सामान मिल जाती है तो उसको grocery store कहते है तो आलिया एक grocery store पर जाती है आलिया कहती है हेलो महेश अंकल वह महेश अंकल से मिलती है जो की सौपकी पर है दुकानदार है और जब भी हम किसी से मिलते हैं बोलते हैं तो आलिया महेश अंकल से मिलती है तो बोलती है हेलो महेश अंकल महेश अंकल बोलते हैं हेलो आलिया वाट डो यू वांट वाट डो यू वांट का मतलब तुम क्या चाहती हो या तुमको क्या चाहिए आलिया कहती है I want rice and jaggery I want, मतलब मैं चाहती हूँ, rice, nibढ़ चाओल, and jegary, jaggery का मतलब good, मैं चाओल और good चाहती हूँ, महेशंकल, महेशंकल कहते है, How much do you want, how much का मतलब कितना, do you want मतलब तुम चाहती हो, तुम कितना चाओल और good चाहती हो, अलिया कहती है 2 kg rice, 2 kg यानिकी 2 kg चाओल, महेश अंकल कहते हैं How much jaggery do you want यानि कि कितना good तुम चाहती हो उसके बाद आलिया कहती है 1 kilo jaggery यानि कि 1 kilo good and a dozen eggs dozen का मतलब होता है बच्चो दर्जन और दर्जन में कितने होते हैं 12 होते हैं आपको पता होना चाहिए तो आलिया कहती है कि 1 kilo jaggery यानि कि 1 kilo good चाहिए and a dozen eggs eggs का मतलब अंडे और मुझको एक दर्जन यानि कि 12 अंडे चाहिए महेश अंकल कहते हैं Oh you want 12 eggs Oh तुमको 12 अंडे चाहिए 12 का मतलब 12 आपको पता होगा और यहाँ 12 की spelling दी है इसको हम लोग ध्यान से देख लेंगे इसको नोट कर लेंगे क्योंकि यह आगे हमको याद करना पड़ेगा तो you want 12 eggs क्या तुमको 12 अंडे चाहिए आलिया कहती है Yes अंकल Give me some candles also Give का मतलब दीजिए मी मतलब मुझे some मतलब कुछ Candles Candles का मतलब होता है मुमबतिया Also मतलब भी मुझको कुछ मुमबतिया भी दे दीजिए उसके बाद अंकल देखिए क्या कहते है महेश अंकल महेश अंकल कहते है How many candles do you want यानि कि How many मतलब कितने candles Candles यानि कि मुमबतिया तुमको कितनी मुमबतिया चाहिए या तुम कितनी मुंबत्ती चाहती हो आलिया कहती है I want 12 candles मुझको 12 candles चाहिए मुझको 12 मुंबत्तिया चाहिए महश अंकल कहते हैं Do you want anything else? Anything else का मतलब और कुछ यानि कि तुम को क्या और कुछ भी चाहिए क्या तुम कुछ और भी चाहती हो आलिया कहती है No uncle नहीं अंकल, can you please give me the bill, can you please, यानि कि क्या आप कृपया मुझको बिल दे सकते हैं, बिल जब भी हम कोई सामान खरीते हैं, तो उस पर जिस हिसाब से, जिस rate से हम लोग लेते हैं, जिस दर से, उसका एक बिल बनवाते हैं, जिस पर हम लोग कितना total हमारा amount हुआ, उसको जोड़ क दुकानदार हमको देता है, तो उसको हम लोग बिल कहते हैं, तो वही आलिया पूछती है, कि अंकल, क्या आप मुझको बिल दे सकते हैं, महश अंकल कहते हैं, here is your bill of 250 रुपीज and your packets, यानि here is your bill, यह रहा तुम्हारा बिल of 250 रुपीज, यानि कि 250 रुपए का and your packets, और तुम महारे सामान का packet है, जिसको उसने एक थैले में एक जगा इकठा किया हुआ है, एक packets में, उसको दे देते हैं, आलिया कहती है, अंकल, I have brought a cloth bag, अंकल, मैंने एक कपड़े का थैला, brought का मतलब लाया है, I don't use polythene bags, मैं polythene यानि plastic के bags, plastic के थैले use नहीं करती, क्योंकि महश अंकल आलिया को, वो सामान, plastic के packets में दिये रहते हैं, तो आलिया कहती है, कि मैं कपड़े के bag लाई हूँ, और मैं plastic bag use, polythene bag use, नहीं करती, महश अंकल कहते हैं, that's good, या तो बहुत अच्छी बात है, या बहुत अच्छी बात है, आलिया कहती है, अंकल, don't you know that we must not use polythene bags, don't you know, या क्या आप नहीं जानते, we must not use, हमको प्रियोग नहीं करना चाहिए polythene bags, क्या आप नहीं जानते कि हमको polythene के थेले नहीं प्रियोग करने चाहिए, महश अंकल कहते हैं, I know आलिया, but other customers don't bring cloth bags like you, मैं जानता हूँ आलिया, I know आलिया, यानि कि मैं जानता हूँ आलिया, but मतलब लेकिन other customers, customers का मतलब होता है, ग्राहक, जो other customers है, दूसरे ग्राहक है, don't bring, यानि कि नहीं लाते हैं, cloth bags, कपड़े के थेले नहीं लाते हैं, like you, तुम्हारी तरह, दूसरे customers कपड़े के थेले नहीं लाते हैं, आलिया कहती है, if you stop giving polythene bags, they will bring cloth bags, if you stop giving polythene bags, यानि कि अगर giving का मतलब देना, stop कर देंगे, रोग देंगे, they will bring cloth bags, वे bring करेंगे, लाएंगे cloth bags, यानि कि वे कपड़े के थेले लाना, शुरू कर देंगे, महश अंकल कहते हैं, you are right आलिया, तुम सही कह रही हो आलिया, तुम सही हो आलिया, from now onwards, I will do this, from now यानि कि अब से, मैं या करूंग आलिया कहती है, अंकल, please take the money, thank you, अंकल, please अपना पैसा, अपना रुपया ले लिजे, और उनको धन्यवाद करती है, तो उमीद करता हूं बच्चों, इससे आप लोगों को बहुत सारी चीजें सीखने को मिली होंगी, बहुत सारे नए-नए शब्द सीखने को मिले होंगे, बहुत सारे नए-नए वाक्य सीखने को मिले होंगे, तो इस वीडियो आपको जरासी भी अच्छी लगी, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें, और चैप्टर के अंत में कुछ कटे शब्दों के अर्द दिये हुए है, तो इनको आप लोग अपनी कॉपी में लिखें, और